हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी 2021 और आज की डेट पे इंडिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हो चुका है और रिजल्ट अनडाउटेडली बहुत ही ज़बरदस्त, विस्फोटक, एक्सीलेंट रिजल्ट यहाँ पे प्रेजेंट किया है कंपनी की तरफ से। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम रिलायंस इंडस्ट्री का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट बारीकी से चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है उसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ, consolidated financial result of Reliance industry. दोस्तों यहाँ पे जितने भी नंबर्स है सारे इन करोड़ पे है। सबसे पहले ये दिसंबर 2020 यानी करेंट क्वार्टर का रिजल्ट, यह है लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 का रिजल्ट और यह है लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं पेज को थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, यहाँ पे आपको देखने में मदद मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आता है हमारा टोटल इनकम। टोटल इनकम आता है revenue from operation and others income को ऐड करके। तो इस क्वार्टर यानी 2020 दिसंबर क्वार्टर में रिलायंस का टोटल इनकम हुआ है एक लाख अट्ठाईस हजार चार सौ पचास करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में हुआ था एक लाख बीस हजार चार सौ चौवालीस करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सीधा सीधा क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे जबरदस्त जंप देखने को मिला। एंड लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था एक लाख साठ हजार चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए। बट यहाँ पे ईयर ऑन ईयर दोस्तों गिरावट भी देखने को मिला है। बट क्या नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिला, ये ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम देखेंगे कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस कितना हुआ, यानी खर्चा कितना हुआ कंपनी का। खर्चा जितना कम उतना नेट प्रॉफिट ज्यादा। यहाँ पे आप देखिए टोटल एक्सपेंसेस, ये वाला लाइन देखिए, कंपनी का इस क्वार्टर में हुआ है एक लाख तेरह हजार चार सौ बाईस करोड़ रुपए का, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में हुआ था एक लाख नौ हजार नौ सौ साठ करोड़ रुपए का। यानी यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा टोटल इनकम बढ़ने के साथ साथ टोटल एक्सपेंसेस भी थोड़ा बहुत बढ़ चुका है। बट ईयर ऑन ईयर पे जो कि मैं स्टार्टिंग में आपको बोल रहा था, क्या एक्सपेंसेस में कम हुआ या बढ़ा है, लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था एक लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि टोटल इनकम घटने के साथ साथ टोटल एक्सपेंसेस भी काफ़ी ह्यूज घट चुका है कंपनी का, और ये भी एक बहुत पॉजिटिव साइन है कोई भी कंपनी के लिए। अगर एक्सपेंसेस यानी कंपनी का खर्चा कम कम हो जाए, ये बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों अब हम नीचे चल के सीधा देखेंगे कि कंपनी का नेट प्रॉफिट यानी profit for the period, profit after tax कितना हुआ है, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोई भी कंपनी के लिए, स्पेशली रिलायंस। इस क्वार्टर में दिसंबर 2020 में रिलायंस का नेट प्रॉफिट आया है चौदह हज़ार आठ सौ चौरानबे करोड़ रुपए, ह्यूज आया है, रिकॉर्ड तौर प्रॉफिट कमाया, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में आया था दस हज़ार छह सौ दो करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सीधा सीधा 40 परसेंट की करीब जंप लगाया क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। एंड लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में रिलायंस का नेट प्रॉफिट आया था ग्यारह हज़ार आठ सौ इकतालीस करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईयर ऑन ईयर पे भी लगभग 25 परसेंट का जंप लगाया और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे लगभग 50 परसेंट का, यानी huge excellent outstanding result present किया रिलायंस इंडस्ट्री की तरफ से। इसलिए मैं आपको हर बार बोलता हूँ, रिलायंस जितना नीचे करे गिरे शेयर, उतना ही आप बाई ऑन डीप स्ट्रेटेजी से रिलायंस के अंदर खरीदारी कर लीजिए। तो दोस्तों अभी देखेंगे अर्निंग पर शेयर यानी basic and diluted earning per share EPS कितना बढ़ा या घटा है। बढ़ेगा तो ऑफ कोर्स। सबसे पहले यहाँ पे हम आफ्टर एक्सेप्शनल आइटम को छोड़ देंगे, बिफोर एक्सेप्शनल आइटम को हम देखेंगे, यानी जो भी एक्सेप्शनल आइटम है उसको बिना ऐड किए ईपीएस कितना है, ये वाला पोर्शन देखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बेसिक ईपीएस जो कि इस क्वार्टर में है 20.51 का, जो लास्ट क्वार्टर में था यहाँ पे आप देख सकते हैं 14.84 का। एंड लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में था 18.52 का, यानी चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर चाहे ईयर ऑन ईयर दोनों सेगमेंट पे ईपीएस बढ़ गया है। डाइल्यूटेड ईपीएस भी इस क्वार्टर में है 20.12 का, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में था 14.868 का, एंड लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में था 18.52 का, यानी quarter on quarter year on year दोनों तरफ ही रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पे ईपीएस, चाहे नेट प्रॉफिट चाहे total income, excellent outstanding result present किया रिलायंस इंडस्ट्री की तरफ से। चलिए अब हम देखेंगे कि रिलायंस का बहुत बड़ा बिजनेस है, डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, कहाँ कौन सा बिजनेस से कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है। सबसे पहले दोस्तों ऑयल टू केमिकल यानी ओ टू सी बिजनेस जिसको हम बोलते हैं, वहां से दोस्तों इस क्वार्टर में आया है तिरासी हजार आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए। क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छा आया, बट ईयर ऑन ईयर पे नंबर थोड़ा खराब आया। उसके बाद दोस्तों ऑयल एंड गैस, यहाँ पे इस सेक्टर पे आया है 431 करोड़ का टोटल इनकम। उसके बाद दोस्तों रिटेल यानी जो कि अभी बहुत एक अहम हिस्सा होने जा रहा है रिलायंस इंडस्ट्री के लिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेशली रिटेल सेक्टर से आया है छत्तीस हज़ार आठ सौ।
सतासी करोड़ रुपए का total income. Quarter on quarter and year on year पे भी थोड़ा बहुत यहाँ पे गिरावट दिखाई दिया, बट डिजिटल यानी जो कि है रिलायंस जियो, जियो नेटवर्क से आया है, ह्यूज ह्यूज इनकम किया है कंपनी ने। तेईस हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का यहाँ पे आया है डिजिटल सर्विस से, जो कि quarter on quarter and year on year दोनों सेगमेंट पे ही यहाँ पे जंप आपको दिखाई दिया। उसके बाद अदर से भी बढ़िया तरीके से कमाया। इस क्वार्टर में आप देख सकते हो दस हज़ार लगभग ग्यारह हज़ार के करीब टोटल इनकम आया है, जो कि quarter on quarter and year on year huge jump लगाया। तो दोस्तों ये था अलग-अलग सेगमेंट पे रिलायंस कितना रेवेन्यू कमाया है। तो दोस्तों एट द एंड यही बोलना चाहूँगा कि result undoubtedly excellent outstanding result present किया रिलायंस इंडस्ट्री। चलिए देख लेते हैं कि आज के शेयर प्राइस में कैसा मूवमेंट रहा रिलायंस इंडस्ट्री का। आज शेयर प्राइस ऑलमोस्ट लगभग लगभग ढाई परसेंट के करीब गिरावट देखने को मिला। दोस्तों आपको एक चीज़ साफ क्लियर मैं बता के रखना चाहूँगा, आपका पोर्टफोलियो साइज छोटा है या बड़ा है डजेंट मैटर, आपके पोर्टफोलियो में हमेशा रिलायंस इंडस्ट्री जैसे कंपनी का शेयर होना चाहिए। रिलायंस इंडस्ट्री ऐसा कंपनी में से आ, आता है जो कि अपने शेयर होल्डर को कभी निराश नहीं किया, हमेशा मल्टी बैगर रिटर्न्स देके अपने शेयर होल्डर को करोड़पति बनाया और रिलायंस इंडिया का लार्जेस्ट कंपनी है। तो ये कंपनी को दोस्तों कभी भी आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए, लॉन्ग टर्म में आपको बढ़िया मुनाफा कमा के देगा ये कंपनी। चलिए आज का कारोबार भी देख लेंगे एनएससी के ऊपर चल के। आज शेयर प्राइस ओपन हुआ था दो हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये पे, हाई टच किया दो हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये पे, लो टच किया दो हज़ार पैंतीस रुपये पे, एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस दो हज़ार उनचास रुपये पे। मैं इस रिलायंस की शेयर प्राइस में आपको बार-बार बोलता था कि उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचास के आसपास जितना हो सके बाई कर लीजिए। आज आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया रिजल्ट आया और शेयर प्राइस को अभी आप पकड़ नहीं पाओगे दोस्तों। Total number of quantity trade हुआ है एक करोड़ चालीस लाख नब्बे हज़ार क्वांटिटी का शेयर। यहाँ पे डिलीवरेबल परसेंटेज देखिए thirty five lakhs twelve thousand quantity का share and deliverable quantity almost twenty five percent का। तो दोस्तों आज भी अगर आप देखा जाए तो रिलायंस की जो शेयर प्राइस है उसके ऑल टाइम हाई से करीबन काफ़ी डिस्काउंट में आपको मिल रहा है। तो अभी भी आपके पास टाइम है, चांस है, इग्नोर मत कीजिए। बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी से रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर खरीदारी करते रहिए एंड लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते रहिए। लॉन्ग टर्म में आपको बढ़िया मुनाफा मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।